Hello friends, welcome to StudyTricks। दोस्तों, इस लेक्चर सीरीज में हम डिस्कस कर रहे हैं UP Samanya Gyan यानी कि UP Gk के 1000 प्लस इंपोर्टेंट क्वेश्चन को। फ्रेंड्स, आप कोई भी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं जिसमें UP Gk से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, UP SI हो, UP Lekhpal हो, UP TET हो या कोई भी एग्जाम हो, सब में ये लेक्चर सीरीज आपके लिए हेल्प करेगी, क्योंकि मार्केट में जितनी भी UP Gk की बुक्स हैं, सारी बुक्स के इस लेक्चर सीरीज के जरिए हम क्वेश्चन करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, किस समिति ने त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की सिफारिश की थी? दोस्तों, आप सब जानते होंगे किसने की थी, बलवंत राय मेहता समिति ने। ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। और द्विस्तरीय समिति की सिफारिश किसने की थी? तो अशोक मेहता समिति ने, जो कि ऑप्शन नंबर बी में दे रखा है। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा एक करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसका प्रत्यक्ष निर्वाचन होता है, यानी जनता द्वारा डायरेक्ट जिसका चुनाव होता है, तो किस किस का होता है? प्रधान का होता है, क्षेत्र प्रमुख का नहीं होता है, जिला पंचायत अध्यक्ष का नहीं होता है, सरपंच का होता है और पंच का भी होता है, यानी कि एक और हमारा दो, चार और पाँच। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा, एक चार पाँच। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किस नगर में नगर निगम नहीं है? दोस्तों, इसे लेकर एग्जाम में बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस में नगर निगम है, किस में नहीं है, तो आपको ध्यान रखना है। अलीगढ़ में है, मुरादाबाद में है, सहारनपुर में है, फैज़ाबाद यानी कि जो अयोध्या बन चुका है इसमें नहीं है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा टी करेक्ट हो जाएगा, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। दोस्तों, यूपी के कुल सोलह जिलों में आपको नगर निगम मिलेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तरांचल गठन के बाद उत्तर प्रदेश में कितने विधानसभा क्षेत्र शेष बचे हैं? दोस्तों कितने बचे हैं? चार सौ चार। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। चार सौ तीन सीट्स होती हैं, एक एंग्लो इंडियन की होती है जो कि ख़त्म कर दी गई है। तो अगर आपको ऑप्शन में चार सौ तीन दिखाई दे तो आपको चार सौ तीन टिक कर देना है, और चार सौ चार हो तो चार सौ चार आपको टिक करना है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ग्राम पंचायतों के गठन से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? फ्रेंड्स, ग्राम पंचायतों के गठन से कौन सा अनुच्छेद संबंधित है? अनुच्छेद चालीस। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगर आपसे अनुसूची की बात करी जाए तो ग्यारहवीं अनुसूची में संविधान की दे रखा है ग्राम पंचायत के बारे में, इसे आप ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल के संबंध में क्या सही नहीं है? तो देख लेते हैं। पहला है, उसकी नियुक्ति राष्ट्रपति करता है, सही है। वो एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, ये भी हमारा सही है। वो पाँच वर्ष तक पद धारण करता है, ये भी सही है। राज्य व्यवस्था का द्वारा हटाया जा सकता है, तो ये क्या है? गलत है। तो इसमें हमें गलत ही बताना, ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। राज्यपाल को राष्ट्रपति के द्वारा हटाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, उत्तर प्रदेश के राजकीय चिन्ह में नहीं है। मछलियाँ, धनुष, तीर, मोर। तो मछलियाँ भी हैं, धनुष भी है, तीर भी है, मोर नहीं है। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा।
तो आप इसको ध्यान रखेंगे, इसमें ऑप्शन नंबर ए दे, दे रखा है, आपको ध्यान रखना है। इसमें हमारा ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जनपद एक को जनपद मतलब सूची वन को सूची टू से सम्मिलित कर कोड को सही उत्तर चुने। जनपद दे रखे हैं और उनके मुख्यालय दे रखे हैं, तो इसमें मुख्यालय को आपसे आपको मैच करना है। जालौन, जालौन का मुख्यालय कहाँ पर है? उरई में है। कानपुर देहात, कानपुर देहात का है अकबरपुर में। संत रविदास नगर का तो इसका है भदोही के अंदर। कुशीनगर का पडरौना में। तो ए का फोर, बी का वन, सी का टू, डी का थ्री। कौन से ऑप्शन में है? ऑप्शन नंबर ए में करेक्ट। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प है। दोस्तों उत्तर प्रदेश का राजकीय पुष्प क्या है? तो आप इसे ध्यान रखेंगे, टेसू। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राज्यपाल संबंधी निम्न कथनों में से सही का चुनाव करें। तो पहला दिया गया है, उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए, तो ये क्या है? गलत है। अगर वो बाहर का भी है तो भी राज्यपाल बन सकता है। अगला है, उसकी आयु कम से कम पैंतीस वर्ष हो, तो ये क्या हमारा सही है। अगला है, लोकसभा का सदस्य होने की योग्यता रखता हो, तो ये भी गलत है इसके लिए। अगला है, वो एक से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है, तो ये भी क्या है? सही है। तो दूसरा और चौथा सही है, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, दो और चार सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पंचायती राज एक व्यवस्था है, तो पंचायती राज की व्यवस्था के पॉइंट दे रखे हैं, कौन कौन सा इसमें करेक्ट होना होगा। तो पहला दे रखा है स्थानीय स्वशासन की, सही है। जैव संबंधों के समान त्रिस्तरीय प्रणाली की, ये भी सही है। लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण की, ये भी सही है। अगला है पद सौंपने की संरचना की, तो ये नहीं है, बाकी एक दो तीन सही हो जाएगा। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया गया है, कथन दे रखा है, उसका कारण दे रखा है। तो पहला है, स्थानीय स्तर पर ग्रामीण मामलों में प्रबंधन में राजनीति का अंतःखेल कम हो गया। नेक्स्ट दे रखा है, तिहत्तरवें संशोधन के बाद ग्रामीण स्थानीय संस्थानों का प्रोत्साहन हुआ, तो सही विकल्प का चयन करना है। तो कथन ये भी सही है और उसका कारण ये भी, भी इसकी व्याख्या करता है। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, ए और आर दोनों सही हैं और आर व्याख्या करता है, ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्तराखंड गठन से पूर्व राज्य विधान परिषद सदस्यों की संख्या थी। दोस्तों आपको विधान परिषद की संख्या बताना है कि जब उत्तर, उत्तर प्रदेश से उत्तराखंड अलग नहीं हुआ था उस समय कितनी थी, वर्तमान में कितनी है? सौ है, लेकिन उस टाइम कितनी थी? एक सौ आठ। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, एक सौ आठ।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य के पंचायती राज संस्थानों में संस्थाओं में महिलाओं के लिए आरक्षण कितना है? तो महिलाओं के लिए आरक्षण कितना है? तैंतीस परसेंट, यानी कि एक बट्टा तीन। तो ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, कुल स्थान का एक बटा तीन। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में किसी नगर का मेयर होता है। दोस्तों उत्तर प्रदेश में किसी नगर का मेयर कैसा होता है? तो वो नगर का प्रथम नागरिक होता है। ये भी हमारा क्या है? सही है। ये सही नहीं है इसका, नहीं ये सही है। और दूसरा क्या है? नगर निगम का पदेन सदस्य होता है, तो इसके बारे में ये कैसा है? ये भी आपका सही है। अगला है कार्यकारिणी समिति का पदेन सभापति होता है, ये भी हमारा क्या है? सही है। कार्यपालक मशीनरी पूर्ण नियंत्रण करता है, तो ये गलत है। तो एक दो तीन हमारे क्या हो जाएंगे? सही हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है। दोस्तों उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी क्या है? सारस। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। अगर भारत का पूछा जाए तो भारत का कौन है? मोर। तो आप इसको ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है कौन सा है? कानपुर में। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। तो मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कहाँ पर है? कानपुर के अंदर। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पंचायत चुनाव लड़ने हेतु एक व्यक्ति की आयु होनी चाहिए, तो कम से कम कितनी होनी चाहिए? इक्कीस वर्ष। तो ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा, इक्कीस वर्ष। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्रदेश के नगरों में मेयर का निर्वाचन होता है। दोस्तों प्रदेश के नगरों में मेयर का निर्वाचन कैसे होता है आपको बताना है, सीधे नगर के निर्वाचकों द्वारा। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, इसको ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राज्य की सोलहवीं विधानसभा चुनाव 2012 में महिलाएं निर्वाचित हुई थी, तो ये एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है। तो कितनी हुई थी? पैंतीस। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे हैं? तो आपको बताना है इनमें से कौन उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री नहीं रहे। गोविंद वल्लभ पंत रहे हैं, टी एन सिंह रहे हैं, नित्यानंद स्वामी नहीं रहे हैं, रमेश राम नरेश यादव ये भी हमारे रहे हैं। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? गोविंद वल्लभ पंत। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित कथनों में से कौन एक सही नहीं है? तो आपको बताना है इनमें से कौन सही नहीं है। तो आपको डायरेक्ट ध्यान रखना है, नगरों को एक नगम निगम की हैसियत से राजनीतिक कारणों पर दी जाती है। नगरों को एक निगम की हैसियत राजनीतिक कारणों से दी जाती है, तो यही क्या है, इसके लिए गलत है। बाकी सही है, उत्तर प्रदेश में कुछ नगरों ने नगर निगम की हैसियत प्राप्त कर ली है, ये भी सही है। कुछ नियम है जिनके आधार पर नगर निगम का सर्जन किया जाता है, ये भी सही है। उत्तर प्रदेश में नगर निगमों का एक अलग कानून है, ये भी सही है। तो आपको इसमें गलत बताना है, तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखते हैं, अब तक उत्तर प्रदेश में कितनी महिलाएं मुख्यमंत्री रही हैं? दोस्तों उत्तर प्रदेश में अब तक कितनी मुख्य महिलाएं मुख्यमंत्री रही हैं? दो। तो आपको ध्यान रखना है। तो पहली मुख्यमंत्री कौन थी महिला? तो सुचेता कृपलानी, सुचेता कृपलानी। और दूसरी कौन थी? मायावती। तो आप इन दोनों के बारे में ध्यान रखेंगे। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ है? दोस्तों गौतम बुद्ध नगर जिले का मुख्यालय कहाँ पर है? नोएडा के अंदर। तो ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यूपी यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष थे। दोस्तों यूपी विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? आपको ध्यान रखना है, पुरुषोत्तम दास टंडन। तो आप इसे ध्यान रखेंगे, इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। और इस टाइम कौन है? हृदय नारायण दीक्षित, आप इसको भी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक बार मुख्यमंत्री कौन बना है? दोस्तों उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक बार मुख्यमंत्री कौन बना है? मायावती। ऑप्शन नंबर हमारा डी करेक्ट हो जाएगा। कितनी बार बनी है? चार बार। तो आप इसको भी ध्यान रखेंगे, चार बार। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किशोर सदन उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? किशोर सदन मतलब किशोरों के लिए जेल कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश के बरेली में, यानी कि हमारे डिस्ट्रिक्ट में। तो इसमें ऑप्शन नंबर ए करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उत्तर प्रदेश में उर्दू की, उर्दू को दूसरी राजकीय भाषा कब घोषित किया गया? दोस्तों आप सब जानते हैं उत्तर प्रदेश की राजकीय भाषा कौन सी है? पहली भाषा बनी थी हिंदी। कौन सी बनी थी? हिंदी। और दूसरी कौन सी है? उर्दू। तो उर्दू कब बनी थी आपको ये बताना है फ्रेंड्स। उर्दू कब बनी थी? उन्नीस सौ नवासी में। ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। और हिंदी कब बनी थी? उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो आप इसको ध्यान रखेंगे, ऑप्शन नंबर हमारा सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, रॉबर्ट्सगंज मुख्यालय किस जिले का है? दोस्तों रॉबर्ट्सगंज मुख्यालय किस जिले का है? सोनभद्र का। ऑप्शन नंबर हमारा ए करेक्ट हो जाएगा, इसको आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किस मंडल में छः जिले नहीं हैं? तो आपको बताना है, ये चार मंडल छः दे रखे हैं, इनमें से किसमें छः जिले नहीं है? तो मेरठ में छः जिले हैं, फैज़ाबाद में नहीं है, कानपुर में छः हैं और लखनऊ में भी छः हैं। तो फैज़ाबाद में कितने हैं? पाँच। तो आप इसको ध्यान रखेंगे कौन कौन से। फैज़ाबाद यानी कि जो अयोध्या बन चुका है, सुल्तानपुर, बाराबंकी, अमेठी, अंबेडकर नगर, तो ये फैज़ाबाद में। बात करते हैं मेरठ, कानपुर, लखनऊ, तो इसमें छः छः ज़िले हैं, तो आप इसको ध्यान रखेंगे। तो इसमें ऑप्शन नंबर हमारा बी करेक्ट हो जाएगा।
फ्रेंड्स, ये था UP Gk का पार्ट नंबर चार, जिसमें हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। और अगर आप इसका पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप मेरे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप लोग आप लोगों ने पिछले वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको भी देख सकते हैं, उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।